ज्वार्खन महनें एस एन Campewns Trophy के उपायकत अबु इम्रान ने किया जला इस्तर पर अनावरण उपायकत सहे जला दंडातिकारी चत्रा अबु इम्रान द्वारा आजवाहर लाल नहरू स्टेडियम चत्रा में ज्वार्खन महनें एस सीउ में उक्त एशियन चेंपियंज ट्रॉफी 23 के ट्रॉफी का नावरन एवं आदिकारिक शुभारम का लॉंचिंग 13 अक्टूबर को मुख्य मंत्री जारखन सरकार हिमन सोरिन द्वारा राची में किया गया है इसके पश्चाद राची के सभी जलों में उक्त ट्रॉफी का प्रदैशन किया जा रहा है साथ ही इस अंतराश्टी प्रतियोगिता में एसिया के छे देशों यह था भारत जापान दक्षिन कोरिया चीन मलेशिया एवं थाइलेंड के टीमें भाग लेंगी ऐसे में जारखन में होकी के खेल एवं उक्त महला एसियन चेंपियन्स ट्रॉफी को लोगपिटे बनाने एवं बढ़ावा देने के उद्देश से आज जला इस तर पर एसियन चेंपियन्स ट्रॉफी 2023 के ट्रॉफी का प्रदर्शन किया गया ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसे देख कर अपने आपको प्रेरित करने के लावा प्रोथ साहन के अन्भूती महसूस कर सके ग्यात हो कि युवां में होकी के खेल एवं उक्ति प्रतियोगिता को लोगप्रिया बनाने एवं बढ़ावा देने के लिए होकी जार्खन द्वारा राज के सभी जलों में दिनांग 14 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक उक्ति ट्रॉफी का प्रदर्शन किया जा रहा है इस तोरह तब इन अनेक वहतरिन खिलाडियों को नाम सुना होगा जो जार्खन की धरती ने पैदा किया मौकी पर जिला परसत अद्देक्ष मम्ता कुमारी अनुमंडल पदादिकारी चत्रा सुरेंद्र उराउं जिला भू अरजन पदादिकारी वैभव सिंग जिला सिक्षा पाकिस कुमार सिंग कोशाद्यक जितिन चंद्रवांशी खिलाडिव स्कूल के चात्र चात्राइं समीत अन्य लोग उपस्ते थे चत्रा जिला के लिए यह बहुत ही इतिहासिक शन है कि चत्रा जवालाल नहरु स्टेडियम में धार्खन राज मिलबानी कर रहा है एशन लिमेंस होकी की और इसमें मानेनिय मुक्वंत्री जी के निर्देश पर फ्री एंट्री कर दिया गया है को टिकेट नहीं खेल को बढ हम देख रहे हैं कि यहां के लोगों ने इसका पूरे प्रोटोकॉल के साथ और पूरे जोश्करोस के साथ बहुत ही भावे स्वागत की अस्ट्राफी का और यह एक बहुत ही अच्छा महौल यहां पर बना है खेल कुद के लिए हम लोगों की पूरी कोशिश है कि जिला में जो खेल के सुधाय विक्सित हो रही है वो कम से कम राज्की अस्तर का हो और आकांग्षा हमलों का राज्ट्री अस्तर का फैसिलिटी बनाने का हो ताकि यहां पर भी भविश में बड़े से बड़े खेलों का आयोजन का मौका चत्रा को भी मिले